Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम बना रहे हैं aloo gobhi ki sukhi sabji, जो कि होगी एकदम चटपटी, लटपटी और टेस्टी भी। और हलवाई स्टाइल हम इसे बनाने वाले हैं, बल्कि हलवाई से भी बेहतरीन ये बन के तैयार होगा। घर पे हम इस सब्ज़ी को बहुत ही शानदार तरीके से बना सकते हैं, वो भी सिर्फ घर की चीज़ों से। तो परफेक्ट रेसिपी जानने के लिए बने रहिए वीडियो में लास्ट तक। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल रख दिया था, हंड्रेड एम एल के करीब तेल है ये, और उसमें हम सबसे पहले गोभी डालेंगे, क्योंकि गोभियों को हमें फ्राई करना है। तो मैंने एक साबुत गोभी ले लिया था और उसके सारे फूल को तोड़ लिया है। जो भी गोभी बड़े टुकड़ों में थे उसको मैंने दो टुकड़ों में कट कर लिया है, और जो छोटे थे उसको मैंने ऐसे ही रहने दिया है। तो बस हमें गोभियों को अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे अच्छा सा कलर आ गया है, तो इसको हम निकाल लेंगे। फ्राई करते समय सब्जियाँ काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो जाती हैं और इसका टेस्ट भी है दुगना हो जाता है, तो इसीलिए सब्जियों को फ्राई ज़रूर कीजिएगा। तो उसी तेल में हम आलू को डाल देंगे। मैं थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में सब्ज़ी बना रही हूँ, तो आलू है 400 ग्राम और तीन से साढ़े तीन सौ ग्राम के करीब है गोभी। तो आप अपने हिसाब से क्वांटिटी रख सकते हैं। तो इसे हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे आलू जो है बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो सारे तेल को हम छान करके निकाल लेंगे और आलू गोभी को ढक करके रखेंगे ताकि ये अपने ही हीट में पकते रहे और भी सॉफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा तेल रह गया था, तो उसी तेल में मैं बना रही हूँ। आधी छोटी चम्मच जीरा डाला है और दो मीडियम साइज़ का प्याज। प्याज का थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा तो हम इस पॉइंट पे डाल देंगे अदरक लहसुन कटा हुआ और इसे पकाएंगे थोड़ी देर और इसका कलर और डार्क करेंगे। तो जैसे ये कलर डार्क हो जाता है तो हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर और एक छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। इन दोनों चीज़ों को मैंने तेल में इसलिए डाला है ताकि हमारी सब्जियों में बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाए। तो बस थोड़ी देर के लिए हमें इसको भून लेना है तेल में, लेकिन जलना नहीं चाहिए। तो एक टमाटर को मैंने पेस्ट बना लिया है, उसको डाल देंगे और अब डाल देंगे नमक को, इसे भी भून लेंगे थोड़ी देर के लिए। तो बस अब हम इसमें डाल देंगे हरा मटर। मैंने थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में ली है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे हम इसे ढक करके पकाएंगे ताकि मटर भी सॉफ्ट हो जाए। तो पाँच मिनट मैंने इसे पकाया था और अब हम डाल देंगे इसमें सूखे मसाले। एक टीस्पून लाल मिर्ची का पाउडर, हाफ टी स्पून आमचूर पाउडर और एक टीस्पून धनिया का पाउडर। इसमें पानी का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता है, इसीलिए हमें ज़्यादातर चीज़ें ड्राई ही यूज़ करनी होती है। तो बस इसे हमने एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मसाले भुनने पर आ गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्ची स्लिट की हुई।
ये सब्ज़ी थोड़ी स्पाइसी बनती है तो बहुत ही ज़बरदस्त लगता है, तो मिर्चा थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा। और अब मैंने डाल दिया है दो टेबल स्पून पानी, ताकि मसाले अच्छे से फूल जाएं और मसाले अच्छे से पक भी जाएं। तो जैसे ही मसाले अच्छे से पक जाते हैं तो हम डाल देंगे आलूओं को। आलू मैं चेक करके दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट जो है सॉफ्ट हो गया है आलू, क्योंकि हमने इसे ढक करके रखा था। तो आलू और गोभी को ढक करके रखने से ये अपने ही हीट में सॉफ्ट होते रहते हैं। तो गोभी मेरा अस्सी परसेंट तक कुक है और आलू हंड्रेड परसेंट तक कुक है, क्योंकि आलू के मुकाबले गोभी थोड़ा ज़्यादा सख्त होता है तो उसको पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इस पॉइंट पे अगर आपके पास सिलिकॉन का स्पैचुला है तो ज़रूर यूज कीजिएगा, ताकि सब्जियां हमारी बिल्कुल भी ना टूटें। तो वीडियो बनाने के लिए हमें ये सब स्पैचुला यूज़ करने होते हैं। आप घर में हैं तो नो प्रॉब्लम, जो चम्मच है वो चला सकते हैं। तो मैंने एक टीस्पून भुनी हुई कसूरी मेथी और हाफ टी स्पून खुशबूदार गरम मसाला डाल दिया है और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो एक बार अच्छे से मिक्स करने के बाद स्लो फ्लेम पे हम इसे तकरीबन सात आठ मिनट के लिए पकाएंगे, ताकि जो भी थोड़ी बहुत कसर है सब्जियों में वो भी ख़त्म हो जाए और सब्जियां हमारे अच्छे से पक करके सॉफ्ट हो जाए। तो बस अब हम ढक्कन हटा लेते हैं और इसे एक बार और मिक्स कर लेते हैं, क्योंकि हमारी सब्जियां जो है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं। तो इस तरीके से आप सब्ज़ी बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है, मसालेदार भी होता है और सूखा भी होता है। बहुत ही अमेजिंग इसका फ्लेवर होता है। थोड़ा सा हरा कटा धनिया डाल देंगे और एक बार और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो मैंने इसे मिक्स कर लिया है और अब आप देख सकते हैं गोभी हमारा हंड्रेड परसेंट तक कुक हो चुका है। तो फ्लेम को बंद करते हैं, इसको सर्व कर लेते हैं। आपको ये रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियोस अपलोडेड है, आप वहां पर जा कर के अपनी मनपसंद रेसिपीज़ चेक कर सकते हैं। इस सब्जी को आप पूड़ी, पराठे, रोटी, कुलचे, चावल, हर चीज़ के साथ खा सकते हैं। बहुत ही शानदार बन के तैयार होता है। मैं आपको तोड़ करके दिखाती हूँ। सबने बहुत ही ज़्यादा पसंद किया था इस सब्ज़ी को, सबको बहुत पसंद आया था। जो बच्चे सब्जियां नहीं खाते हैं वो उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।